Hi guys, what's up? So आज का वीडियो है one day before exam plan पर। बेसिकली हमारे जो पेपर्स आने ही वाले हैं, हर पेपर से पहले हमें एक से डेढ़ दिन की छुट्टी मिलती है, तो हमें किस तरीके से अपनी उस 1.5 डेज को यूटिलाइज करना चाहिए in the best possible manner so that we can you know get the best out of yourself, ठीक है। बिकॉज आप चाहे जितनी पढ़ाई कर लो, आपने कितनी भी सालों साल पढ़ाई करी है, बट अगर आप लास्ट डे पर उसको ठीक से रिवाइज नहीं कर पाते हो तो फिर कोई फ़ायदा नहीं होता आपकी किसी भी पढ़ाई का, ठीक है। So this is something that you need to listen to, that you need to take care of, and then this is something how you need to plan, ठीक है। So let's begin with the video. So see, आप जो पेपर देने जाते हो तो फॉर एग्जाम्पल आप एक पेपर दे चुके हो and then you come back home, ठीक है। सो जब आप पेपर दे के आते हो वापस तो आपके पास चार से पाँच घंटे होते हैं उस दिन पर कि आप अपने नेक्स्ट सब्जेक्ट को डिवोट कर सकते हो। वो होता है हमारा डे वन, ठीक है। फिर उसके बाद एक हमारे पास नेक्स्ट डे होता है जो पूरा दिन हमारे पास छुट्टी होती है और पूरा दिन हमारे पास होता है, that is your day two. And third is your the day of your exam, जिसमें सुबह के टाइम आपको कुछ टाइम मिलता है, maybe again four to five hours, ठीक है। So that is your day three. So this is how I will be bifurcating and telling you कि हमें डे वन पे क्या करना चाहिए, डे टू पे क्या करना चाहिए और डे थ्री पे क्या करना चाहिए, ठीक है। So now starting with your day one. So आप अकाउंट्स का exam दे करके आए हो और अब आपका नेक्स्ट exam है एस एफ एम का सपोजिंगली, ठीक है। और uh, आपने एस एफ एम का exam देना है। अब प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात हो रही है अगर सबसे पहले, तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं फॉर्मूलेज और कॉन्सेप्ट्स। अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद है आप पेपर नहीं कर पाओगे, अगर आपको कॉन्सेप्ट्स नहीं क्लियर है आप पेपर नहीं कर पाओगे। So day one is the time जब आप पेपर दे के वापस आए हो और आपको अपनी कॉन्सेप्ट एंड फॉर्मूला रजिस्टर उठा करके उसको पूरा हर चैप्टर का पढ़ लेना है। अगर आपके पास कोई कॉन्सेप्ट एंड फॉर्मूला रजिस्टर अलग से नहीं बना हुआ है so it's okay, you need not panic, because अभी तो इतना टाइम है नहीं कि आप उसको बैठ के बनाओ, ना ही वो एडवाइजेबल है। तो फिर आप कोई बात नहीं, आपने अपनी बुक में या रजिस्टर में जहाँ भी आपने मार्क कर रखे होंगे कि भाई हाँ ये फॉर्मूलेज हैं, ये कॉन्सेप्ट्स हैं, जहाँ भी लिख रखे हैं, just focus on day one on the concepts and the formulas of the practical subjects, that's it, ठीक है। Now coming to your day two. Day two पर आपने क्या करना है, बिकॉज वो आपके पास फुल डे होता है तो अब आपको चैप्टर बाय चैप्टर आराम आराम से चलना है, ठीक है। So you need to decide on slots.
फॉर एग्जाम्पल कि भाई दो घंटे मेरे को फॉरेक्स को देने हैं, दो घंटे मेरे को पोर्टफोलियो मैनेजमेंट को देने हैं। इस तरीके से आपको डिपेंडिंग अपॉन आपके लिए क्या सिंपल है, क्या आपके लिए ज़्यादा टाइम टेकिंग है, आपको स्लॉट्स डिसाइड करने हैं कि आपको कितने घंटे किस चैप्टर पे देने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक टाइम स्लॉट डिसाइड करते हो कि भाई मुझे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट दो घंटे में करना है, तो उन दो घंटे में आपको पोर्टफोलियो के फॉर्मूलेज फिर से पढ़ने हैं, कॉन्सेप्ट्स फिर से पढ़ने हैं। डे वन में तो आपने पढ़ा ही था, डे टू पे again you need to go through those concepts and formulas and along with that वो वाले सम्स करने हैं जो आपने अपने बुक में मार्क कर रखे हैं कि भाई ये मेरे को लास्ट डे पर देखने हैं। सो लास्ट डे पर जो भी सम्स आपको लग रहा है कि आपको गो थ्रू करने हैं, जो भी एडजस्टमेंट्स आपने देखनी है या फिर जो एक दो सम्स आपने मार्क कर रखे हैं कि मुझे ये सॉल्व करने हैं, सो बेसिकली उस टाइम पीरियड में हमें वो चीज़ें ख़त्म करनी है। So this will be your day two जिसमें आपने चैप्टर वाइज स्लॉट्स को डिफाइन कर रखे हैं और आपने उस तरीके से करा, ठीक है। Now coming to your day three. अब आप डे थ्री पे सिर्फ और सिर्फ ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स या ऐसे कुछ फॉर्मूलेज जो आपके लिए काफ़ी वीक हैं, आपको याद नहीं होते हैं। फर्स्ट डे सेकेंड डे आपने किया ठीक है, बट अब सिर्फ और सिर्फ जो आपके वीक एरियाज हैं कि भाई ये फॉर्मूला मैं हमेशा भूल जाता हूँ, out of hundred formulas there are ten formulas which I always always forget, तो डे टू पे आपने उसको एक कलर से मार्क कर लिया और डे थ्री पे आपने खाली वो ही दस फॉर्मूलेज पढ़े, ठीक है। और डे थ्री पे आप क्या देख सकते हो, अगर आपको आरटीपी का कोई क्वेश्चन देखना है जो आपको टफ लगता है, या आपको कोई अगर अपने रेफरेंस बुक मतलब किसी पास पेपर जो आपने सॉल्व किया उसका कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि मुझे देखना चाहिए, तो ये जो आरटीपी, पास पेपर्स और वीक एरियाज हैं, basically that is for your day three. So अगर आप ऐसे day one, day two, day three करके इस तरीके से प्लान करते हो, सो इन अ वे आप जो चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के लिए फॉर्मूलेज और कॉन्सेप्ट्स और थ्योरी सब्जेक्ट्स के लिए पॉइंटर्स एंड कीवर्ड्स, आप इन चीज़ों पे तीनों दिन फोकस कर रहे हो, है ना। और अल्टीमेटली अगर ये सारी चीज़ें आती हैं तो फिर आप पेपर दे सकते हो। So this is what is very very important. This is how you can plan your one day before exam plan. Please make sure कि जब भी आप पेपर देने जा रहे हो and you come back, please leave the paper जो आप दे के आए हो उसको उसी exam हॉल में छोड़ के वापस आना। अपने साथ घर फिजिकली तो क्वेश्चन पेपर लेके आओगे, बट मेंटली आपको कुछ भी अपने साथ उस पेपर की यादें बिल्कुल भी अपने साथ लेकर के नहीं आनी है। It is a very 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 big no for you, because वो आपको बहुत ज़्यादा मेंटली अफेक्ट कर सकता है। अगर वो अच्छा हुआ होगा it can make you over excited, अगर वो बुरा हुआ होगा वो आपको बहुत अंडर कॉन्फिडेंट कर सकता है, ठीक है। सो दोनों ही चीज़ें आपके लिए अच्छी नहीं है।
Okay, so just leave the paper as it is in the exam hall and you don't have to bring it in your mind. Okay, so the moment you leave the exam hall, you need to start planning about the third paper, about the uh, of the next paper. ठीक है, so this is how you need to manage yourself. Up coming to the third thing, भाई आ, बहुत से लोग ऐसे करते हैं कि भाई आ, मैं बिना सोए पेपर दे दूंगा। सी, आप एक दिन ऐसा कर सकते हो, दो दिन ऐसा कर सकते हो, करने को तो आप हर दिन ऐसे कर सकते हो, बट एडवाइजेबल बिल्कुल भी नहीं होता है क्योंकि आपकी बॉडी को उस चीज़ की आदत नहीं है। ठीक है, सो आप जो ये आप करते हो ना कि भाई मैंने पूरा पूरी रात बिना सोए मैं जा रहा हूँ पेपर देने, मैं बिल्कुल भी उस चीज़ को सजेस्ट नहीं करती हूँ। आपको अपने स्लीप साइकिल को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, आपको अपने बॉडी को भी उतना ही सहयोग देना पड़ेगा जितना आप अपने दिमाग को दे रहे हो। ठीक है, अल्टीमेटली माइंड और बॉडी मिलके ही आपसे वो पेपर करवाती है। ठीक है, so both have to be in sync. ऐसा नहीं करना है कि हमें बॉडी को बिल्कुल ही ज़ीरो महत्व देना है और माइंड पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है, so both have to be in a balanced manner. Fourth very important thing is, please make sure कि अगर आपने किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कोई स्लॉट डिसाइड किया है, कि मान लीजिए आपने पोर्टफोलियो के लिए दो घंटा डिसाइड किया है, हो सकता है देयर आर चांसेस कि आपका वो दो घंटे में पोर्टफोलियो कंप्लीट ना हो पाए। I will never ever suggest you कि आप अपने उसी चैप्टर पे स्टक रहो और उसको दो घंटे के बजाय तीन घंटा लगा दो लेकिन ख़त्म ही करो। नहीं, ये मत करना। ये सबसे बड़ा ब्लंडर होता है क्योंकि हमारे पास आवर्स लिमिटेड है। चौबीस घंटे चौबीस घंटे ही रहेंगे, वो अड़तालीस घंटे नहीं बन जाएंगे। तो दो घंटे मीन्स दो घंटे, मतलब अगर मुझे दो घंटे में करना है तो दो घंटे में करना है, चाहे वो अच्छे से हो, बहुत अच्छे से हो या अच्छे से ना हो। ठीक है, सो जो स्लॉट डिसाइडेड है you have to adhere to that slot. What maximum what what you can do is कि भाई आप जब अपनी प्लानिंग कर रहे हो तो दो घंटे का बफर टाइम ज़रूर लेके चलना कि भाई अगर बहुत ही ज़्यादा कुछ मेरा छूट रहा है कि एकदम ही मेरा पोर्टफोलियो आधा ही हो पाया है ना, तो फिर मैं उसको अपने बफर टाइम में कवर कर लूँगा। ठीक है, इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो, but please do adhere to the slots that you are planning for yourselves. Okay, so guys, thank you so much for watching my video. All the very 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 best to you guys. Thank you so much.